हमारा जन्म क्यों होता है, हम क्यों जीते हैं, हम किसी के लिए क्यों अपनी जान दे देते हैं, ये कुछ सवाल है जिनका जवाब किसी इंसान को नहीं पता होते हैं। यह फिल्म भी एक ऐसी कहानी पर आधारित है कि एक बेहद ताकतवर इंसान अपने दुश्मन के बेटे के लिए अपना सब कुछ दांव पर क्यों लगा देता है। Kanguva फिल्म इन दोनों के बीच के इमोशनल रिश्ते की कहानी है। तो आइए दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं Kanguva फिल्म को, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट और फ्रेश कंटेंट मिलते रहे। तो फिल्म की शुरुआत होती है रसिया के एक हेडक्वार्टर से, जहां पर कि हम जेटा नाम के एक लड़के को देख पाते हैं। दरअसल में जेटा के अंदर कुछ दिव्य शक्तियां हैं और ये रशियन लोग जेटा के दिमाग से छेड़छाड़ कर रहे थे। तभी अचानक से मालूम चलता है कि उस रशियन हेडक्वार्टर से जेटा वहां से भाग निकलता है और फिर पूरा का पूरा रशियन माफिया जेटा को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। जिसके बाद कहानी शिफ्ट होती है इंडिया के गोवा की तरफ, जहां पर हम फ्रांसिस को देख पाते हैं जो कि कल्कि वाले प्रभास की तरह ही एक बाउंटी हंटर है। वह अपने दोस्त कोल्ट के साथ मिलकर पुलिस से पैसे लेकर अपराधियों को पकड़ने का काम करता है। दरअसल में जिन अपराधियों को पुलिस नहीं पकड़ पाती है उन सारे अपराधियों को फ्रांसिस और उसका दोस्त कोल्ट मिलकर पकड़ता है। और हाल ही में उन्हें डिसूजा नाम के एक आदमी को पकड़ने का काम मिला है और इस काम के बदले में उन्हें पांच लाख रुपए मिलेंगे। उन्होंने डिसूजा को तो पकड़ लिया था और जब वो कमिश्नर के पास उसे लेकर जा रहे थे कि तभी यहाँ पर एंट्री होती है एंजेला की, और मालूम चलता है कि दरअसल में एंजेला भी एक बाउंटी हंटर है और वो भी पैसों के लिए इन अपराधियों को पकड़ने का काम करती है। इन दोनों की बातों से हमें मालूम चलता है कि एक साल पहले एंजेला और फ्रांसिस रिलेशनशिप में थे, लेकिन किसी वजह से उनका ब्रेकअप हो गया और अब वो दोनों ही बाउंटी हंटर्स बन चुके हैं। लेकिन वो दोनों हमेशा एक दूसरे के काम में टांग अड़ाते हैं। जिसके बाद कमिश्नर इन दोनों को एक और काम देता है और मालूम चलता है कि इन्हें एक जित्तू नाम के एक आदमी को पकड़ना है। वो आदमी बहुत ही पावरफुल है और उससे भी ज्यादा उसका भाई पावरफुल है, इसलिए उन्हें पहले ही बता दिया जाता है कि जित्तू को वो सही सलामत उसके पास लेकर आए, उसे अगर जरा सी भी खरोच आ गई तो उसका भाई न छोड़ेगा नहीं। तो बहुत ढूंढने के बाद इन्हें जित्तू का पता मिल जाता है जो कि समंदर की एक यॉट पर होता है। ये लोग जित्तू को पकड़ने के लिए जाते हैं, लेकिन वहां झड़प हो जाने की वजह से उसे गोली लग जाती है और जित्तू वहीं पर मारा जाता है। इन्हें ऐसा लगता है कि इन्हें किसी ने भी नहीं देखा है, इसलिए कोल्ट और फ्रांसिस तो यहाँ से चुपचाप जाने लगते हैं। लेकिन तभी हम यहाँ पर जेटा को देख पाते हैं जो कि यहाँ फ्रांसिस को घूर कर देख रहा था और जेटा ने इन दोनों को जित्तू का खून करते हुए भी देख लिया था। फ्रांसिस और कोल्ट को ऐसा लगा था कि शायद इसे कुछ भी नहीं मालूम है, इसलिए ये लोग यहाँ से चुपचाप जाने लगते हैं। लेकिन अगले दिन ये सारी बातें एंजेला को भी मालूम है क्योंकि वो भी जित्तू के पीछे थी। तो एंजेला के पास अब जेटा था और जेटा से वो फ्रांसिस और कोल्ट का स्केच बनवाने लगती है क्योंकि उन दोनों को ही उसने खून करता हुआ देखा था। तो जब ये बात फ्रांसिस को मालूम चली कि जेटा उनका स्केच बना रहा है तो फ्रांसिस और कोल्ट यहाँ से जेटा को लेकर भाग जाते हैं। लेकिन तभी बीच रास्ते में ही जेटा की तबीयत बिगड़ने लगती है। वो लोग उसे तुरंत ही हॉस्पिटल ले जाते हैं, जहां पर ले जाने के बाद उन्हें मालूम चलता है कि उसकी दिमागी हालत बहुत ही ज्यादा अजीब है, इसलिए वो लोग उसे घर ले आते हैं। लेकिन घर लाने के बाद से यहाँ पर फ्रांसिस को जेटा से अजीब तरह का लगाव हो चुका था। ऐसा लग रहा था फ्रांसिस को जैसे वो इस लड़के को बहुत पहले से जानता हो, पर जेटा तो यहाँ फ्रांसिस को सचमुच ही पहले से जानता है। जेटा को थोड़ा भी डर लगता तो वो फ्रांसिस के पास चला आता। तब फ्रांसिस को मालूम चलता है कि जेटा भूखा है, इसलिए वो लोग एक रेस्टोरेंट में पहुंचते हैं। वहां पहुंचने के बाद मालूम चलता है कि जित्तू का भाई यहाँ आ चुका था और उसे दरअसल में एंजेला यहाँ पर लेकर आई थी। वो सभी लोग यहाँ पर आ चुके थे, लेकिन तभी हम देखते हैं कि रशियन माफिया के लोग भी यहाँ पर पहुंच चुके थे और वो इस रेस्टोरेंट पर अटैक कर देते हैं। उन्होंने जित्तू के भाई को भी मार दिया था और इस पूरे रेस्टोरेंट का तहस नहस कर दिया था। वो यहाँ किसी तरह से बस जेटा को लेने के लिए आए थे और वो इसमें कामयाब भी रहे। तो वो लोग जेटा को यहाँ से ले जाने लगते हैं, लेकिन तभी फ्रांसिस को कुछ अजीब सा लगता है और वो तुरंत ही उन लोगों का पीछा करने लगता है। फ्रांसिस पागलों की तरह जेटा के पीछे भाग रहा था और ये सीन यहीं पर कट होता है, जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है पास्ट में, मतलब कि एक हजार सत्तर में, जहां पर कि हमें एक रोमन सम्राट के बारे में बताया जाता है। रोमन सम्राट अपनी लालची नजर लेकर भारत की तरफ निकला और वो पूरे भारत पर कब्जा करना चाहता था। वो अपने पच्चीस हजार सैनिकों के साथ हिंद महासागर तक पहुंच चुका था। तभी उसकी लालची नजर पांच द्वीपों पर पड़ती है। पहला द्वीप था मंडियारू द्वीप, यहाँ के लोग शिकारी करने के लिए जाने जाते हैं। दूसरा द्वीप था वंकाडू द्वीप और यहाँ के लोग औषधि बनाने के लिए जाने जाते हैं। तीसरा द्वीप था मुक्काडू द्वीप, यहाँ के लोग हथियार बनाने और नाच गाना करने के लिए जाने जाते हैं। और फिर चौथा द्वीप था अर्थी द्वीप और यहाँ के लोग बहुत ही ज्यादा खूंखार हैं, इनके अंदर दया नाम की कोई भी चीज नहीं होती है। और फिर पांचवा और आखिरी द्वीप था पेरूमाची द्वीप, यहाँ के लोग बहुत ही बहादुर और वीर योद्धा के रूप में जाने जाते हैं। तो रोमन सम्राट की नजर पड़ती है पेरूमाची पर, लेकिन इन्हें एक ऐसे शख्स की जरूरत थी जो कि इन पांचों द्वीपों के बारे में जानता हो। और तभी इनकी मुलाकात होती है कुड़ुबा से। कुड़ुबा इन पांचों द्वीपों के बारे में बहुत अच्छे से जानता है और जब रोमन सम्राट कुड़ुबा को बताते हैं कि वो पेरूमाची पर फतेह करना चाहते हैं तो यहाँ पर कुड़ुबा उनसे कहता है कि अगर तुम पेरूमाची के ऊपर हमला करते हो तो वो लोग तुम्हें आराम से हरा देंगे, फिर चाहे तुम्हारे पास पच्चीस हजार सैनिक हो या फिर एक लाख। पेरूमाची द्वीप के लोगों को सिर्फ छल से हराया जा सकता है और ये काम सिर्फ वही कर सकता है। तो रोमन सम्राट कुड़ुबा से कहता है कि अगर वो पेरूमाची के एक सैनिक को मारेगा तो वो उसे दो सोने के सिक्के देगा। तो कुड़ुबा कहता है कि मैं पेरुमाची के सौ सैनिकों को मारूंगा और उन सबके हाथ काट कर आपके पास लेकर आऊंगा। तो यहाँ से कुड़ुबा पेरुमाची के सरदार से मिलने के लिए जाता है। वो उनसे कहता है कि रोमन सम्राट को नाव बनाने के लिए कुछ सैनिकों की जरूरत है, अगर वो ये काम कर देते हैं तो हमें बहुत सारा सोना देंगे। तो यहाँ पर कुड़ुबा सौ सैनिकों को लेकर जंगलों के रास्ते से जाने लगता है, लेकिन यहाँ पर बीच रास्ते में छल से वो अपने ढेर सारे सैनिकों को बुला लेता है और पेरुमाची के सौ सैनिकों को मार गिराता है और उन सभी के हाथों को काट कर वो रोमन सम्राट के पास लेकर जाता है। बदले में उसे 200 सोने के सिक्के दिए जाते हैं। कुड़ुबा के अंदर अभी भी बहुत लालच था और वो चाहता है कि वो पेरुमाची के 100 सैनिकों को और मारे ताकि उसे 200 सोने के सिक्के और मिल सके। इसलिए वापस से वो पेरुमाची के सरदार के पास गया और कुड़ुबा सरदार से कहता है कि रोमन सम्राट नाव के काम से बहुत खुश हुए और वो चाहते हैं कि पेरुमाची के 100 सैनिकों को और लाया जाए ताकि वो उन्हें भी सोना दे सकें, जिस वजह से यहाँ पर पेरुमाची के सरदार ने 100 और सैनिकों को नाव बनवाने के लिए भेज दिया। तो कुड़ुबा फिर से पेरुमाची के 100 सैनिकों को लेकर जंगलों के रास्ते से जाने लगता है, लेकिन तभी बीच रास्ते में वो रुक जाते हैं और मालूम चलता है कि कुड़ुबा ने जिन 100 सैनिकों को मारा था उनमें से एक सैनिक बच गया था। उसने अपने सामने अपने बहुत सारे सैनिकों को मरते हुए देखा था, जिस वजह से उसने ये सारी बातें Kanguva को बताई। तभी यहाँ पर Kanguva की एंट्री होती है और कुड़ुआ के जंगलों में जो सैनिक छिपे हुए थे वो सारे अब बाहर आ चुके थे, जिसके बाद यहाँ पर एक धमाकेदार फाइट होती है और Kanguva कुड़ुआ के उन सारे सैनिकों को मार गिराता है। बाद में अधमरी हालत में पेरुमाची लाया जाता है, क्योंकि उसने जो किया है उसका सिर्फ एक ही दंड है और वो दंड है मौत, वो भी सभी के सामने जिंदा जलाकर, क्योंकि पेरुमाची के लोग उससे बहुत ही ज्यादा खफा हैं। उसने एक गद्दारी वाला काम किया है। Kanguva यहाँ पर कुड़ुआ को बता रहा था कि जो काम तूने किया है उसकी सिर्फ एक ही सजा है और वो है सजाए मौत। कुछ सोने की लालच में कुड़ुबा ने ये सब कुछ कर दिया था और फिर सभी के सामने कुड़ुआ को जिंदा जला दिया जाता है। तभी हम यहाँ पर तभी हम यहाँ पर कुड़ुआ की पत्नी और उसके बेटे पूर्वा को देख पाते हैं और कुड़ुआ की पत्नी भी कुड़ुआ के साथ ही आग में जलकर खुद की जान दे देती है, क्योंकि पेरुमाची के लोग उसके खानदान को भी जलाना चाहते थे, जबकि Kanguva इसके खिलाफ था कि जो काम उसके आदमी ने किया है उसकी सजा फैमिली को क्यों मिले। लेकिन मरते वक्त कुड़ुआ की पत्नी ने यहाँ Kanguva से कहकर गई थी कि वो पूर्वा की रक्षा करे। तो Kanguva ने कुड़ुआ की पत्नी को वचन दिया था कि वो पूर्वा की रक्षा करेगा और उसे अपने बेटे की तरह रखेगा, जबकि पेरुमाची के लोग यहाँ पूर्वा को मारना चाहते थे। लेकिन Kanguva ने जब कहा कि वो उसका बेटा है तो किसी ने भी उसके ऊपर हाथ तक उठाने की कोशिश नहीं की। अब आगे हम देखते हैं कि रोमन सम्राट का खबरी कुड़ुआ तो मारा गया है। तब रोमन सम्राट अर्थी द्वीप के सरदार उधीरा के पास पहुंचा और यहाँ हमें मालूम चलता है कि अर्थी द्वीप के सरदार और पेरुमाची द्वीप की कुछ खास नहीं बनती है, उनके बीच में तो पहले से ही दुश्मनी है। और जब रोमन सम्राट यहाँ पर मदद लेने के लिए अर्थी द्वीप पहुंचा तो उन्होंने फौरन हाँ कह दी और कहा कि हम आपकी जरूर मदद करेंगे और पेरुमाची का सत्यानाश करेंगे। अब क्योंकि रोमन सम्राट के पास पच्चीस हजार सैनिक थे और यहाँ अर्थी द्वीप के लोग भी बहुत ही खतरनाक थे, इसलिए उन्हें ऐसा लग रहा था कि पेरुमाची को इस बार वो सत्यानाश करने में कामयाब रहेंगे। तो अब कुछ दिन बाद हम देखते हैं कि पेरुमाची के सैनिक जब निहत्थे थे तब यहाँ अर्थी द्वीप के लोग जो है वो इनके ऊपर हमला कर देते हैं। लेकिन जब ये बात Kanguva को मालूम चली तो यहाँ वो इन सभी का सामना करने लगता है। भले इनके पास कोई भी तलवार नहीं थी, इसके बावजूद वो अर्थी द्वीप के लोगों का सामना कर रहे थे और उन्हें बुरी तरह से मार भी रहे थे। तभी यहाँ Kanguva पूर्वा से कहता है कि वो उसकी तलवार लेकर आए। तब पूर्वा यहाँ Kanguva की तलवार लेने के लिए जाने लगता है, लेकिन तब तक Kanguva इनसे लड़ाई कर रहा था और उन्हें बुरी तरह से मार भी रहा था। आगे हम देखते हैं कि पूर्वा Kanguva की तलवार लेकर आता है, लेकिन यहाँ कुछ ऐसा होता है जो किसी ने भी नहीं सोचा था। यहाँ पर पूर्वा Kanguva के अंदर तलवार घोंप देता है, जिस वजह से Kanguva बुरी तरह से घायल हो गया था और पूर्वा फिर जंगलों के रास्ते में भाग गया। तो Kanguva यहाँ पर बुरी तरह से घायल था, इसके बावजूद वो इन लोगों से लड़ रहा था और बहादुरी से सामना भी कर रहा था। उदीरा के तीन बेटे थे, उनमें से दो बेटों को यहाँ पर Kanguva ने मार डाला था और पूर्वा यहाँ Kanguva के पेट में तलवार घोंप कर भाग गया था। तब यहाँ Kanguva ने पूर्वा को पकड़ा और वापस पेरुमाची लेकर आया, लेकिन वहां के लोग अब पूरी तरह से खफा थे और वो भी पूर्वा को मारना चाहते हैं। लेकिन यहाँ Kanguva सभी को बताता है कि उसने पूर्वा की माँ से वादा किया है कि वो मरते दम तक पूर्वा की रक्षा करेगा। साथ ही यहाँ हमें एक और बात मालूम चलता है कि उदीरा जल्द ही पेरुमाची पर हमला करने वाला है, लेकिन पेरुमाची के लोग चाहते हैं कि पूर्वा को काले जंगल में भेज दिया जाए। लेकिन Kanguva कहता है कि अगर पूर्वा काले जंगल में जाता है तो वो भी उसके साथ जाएगा, क्योंकि उसने रक्षा करने का वादा जो किया है। तो अब ना चाहते हुए भी Kanguva को पूर्वा के साथ काले जंगल में जाना पड़ता है। मालूम चला है कि काले जंगल में जो भी जाता है वहां से वो बचकर नहीं आता है, लेकिन अगर Kanguva पूर्वा के साथ रहा तो पूर्वा को कुछ भी नहीं हो सकता है। तो वो लोग काले जंगल में चले तो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर भी सब कुछ ठीक नहीं हुआ था, क्योंकि पूर्वा अभी भी Kanguva से नफरत करता है, क्योंकि Kanguva ने उसके पिता को मारा था और उसके अंदर ये गुस्सा बढ़ता ही जा रहा है, जबकि Kanguva पूर्वा का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखता है। दूसरी तरफ जब ये बात अर्थिद्वीप के सरदार उधीरा को मालूम चली कि उसके दोनों बेटों को मार दिया गया है, तो उधीरा आग बबूला हो जाता है, क्योंकि उसके बेटे को कोई छू भी नहीं सकता है, उसे मार दिया गया था, जिस वजह से वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में था। रोमन सम्राट यहाँ पर उधीरा से कहता है कि तुमने हमसे सोना लिया है, बदले में तुमने पेरुमाची को सत्यानाश करने का वादा किया था, अगर तुम ये नहीं कर पा रहे हो तो हमें हमारा सोना वापस कर दो। ये सारी बातें सुनने के बाद उधीरा को गुस्सा आ जाता है और वो रोमन सम्राट को जान से मार देता है। वो उससे कहता है कि यहाँ पर अब बात सोने की तो है ही नहीं, उसके बेटे मारे गए हैं, इसलिए अब ये पर्सनल हो गया है। और अब जब तक वो Kanguva को मार नहीं देता तब तक उसके दोनों बेटों को मुक्ति नहीं मिलेगी। अब उदीरा का एक ही बेटा बचा था और वो भी पेरू माची की औरतों के ऊपर सफेद जंगल में हमला कर देता है। वो उन सभी को बंधक बना लेता है और वो उनसे कह रहा था कि Kanguva को बुला कर लेकर आओ, लेकिन उदीरा का बेटा इन्हें बहुत हल्के में ले रहा था, जबकि Kanguva ने इन औरतों को हाई क्वालिटी वाली ट्रेनिंग दी है, जिस वजह से ये सारी औरतें यहाँ पर उदीरा के बेटे को जान से मार डालती हैं। तो जिस तरह से पेरू माची की औरतों ने उदीरा के बेटे को मारा है तो सभी को ये सब कुछ अन्याय लग रहा था। तो पांचों दीपों के सरदार इकट्ठे हो जाते हैं और वो न्याय करने वाले थे कि आखिर क्या करना चाहिए। यहाँ हम देखते हैं कि उधीरा भी मौजूद था और जब वो यहाँ पर अपने आखिरी बेटे की लाश को देखता है तो उसे बहुत ही ज़्यादा तेज गुस्सा आ जाता है और वो यहाँ पर तबाही मचाना स्टार्ट कर देता है। अब वो किसी की भी नहीं सुनने वाला था। जो इन दीपों का मुखिया था वो उन्हें भी जान से मार देता है। आखिर में पेरू माची के सरदार को भी वो बुरी तरह से मारने लगता है, लेकिन मरते मरते पेरू माची के सरदार ने यहाँ पर Kanguva को एक बाज के द्वारा खबर कर दी थी कि युद्ध अब आरंभ होने वाला है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि काले जंगल में पूर्वा के ऊपर एक मगरमच्छ अटैक कर देती है। वो उसे जान से ही मारने वाली थी, लेकिन तभी Kanguva आ जाता है और वो उस मगरमच्छ का सामना करके उसे जान से मारकर पूर्वा की जान बचा लेता है। तभी वो बाज तीर लेकर Kanguva के पास आता है और मालूम चलता है कि पेरू माची के सरदार को मार दिया गया है और जल्द ही युद्ध छिड़ने वाला है और पेरू माची के ऊपर हमला होने वाला है। और फिर तभी हम देखते हैं कि उधीरा अपने बहुत सारे सैनिकों के साथ पेरू माची की तरफ बढ़ने लगता है। अब वो इन सभी को मारना चाहता था। तभी उदीरा और उसके सैनिकों की नजर पड़ती है काले जंगल की तरफ। वहां पर बहुत सारी आग जल रही थी, जिससे कि उन्हें ऐसा लगता है कि पेरू माची के सारे सैनिक जो है वो काले जंगल में भाग गए हैं, जिस वजह से उनकी सारी नाव जो है वो काले जंगल की तरफ मुड़ जाती है और अब सभी लोग काले जंगल की तरफ हमला करना स्टार्ट कर देते हैं, जबकि ये सब कुछ Kanguva का सेटअप होता है। वो इन सभी को काले जंगल की तरफ खींचकर लाना चाहता था ताकि पेरू माची पूरी तरह से सुरक्षित रहे। जैसे ही काले जंगल की तरफ उधीरा के सैनिक आते हैं तो यहाँ पर Kanguva इनके ऊपर हमला कर देता है। उसने पहले से ही सारी प्लानिंग कर रखी थी, जिस वजह से वो इन सारे सैनिकों से लड़ता है और उन्हें बुरी तरह से मारना स्टार्ट भी कर देता है, जिसमें पूर्वा भी अब Kanguva का साथ दे रहा था। तो यहाँ पर Kanguva तो उधीरा के सैनिकों से लड़ने में बिजी था। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यहाँ पर उधीरा के सैनिकों ने पूर्वा को उठाकर ले गए थे, वो भी नाव में। और अब पूर्वा जब नाव पर चला गया है तो Kanguva को भी नाव पर जाना ही पड़ेगा। तो वहीं सीन शिफ्ट होता है 2024 मतलब कि प्रेजेंट में, जहां पर कि हम रशियन माफिया को देखते हैं जो कि एरोप्लेन के द्वारा जेटा को दूसरी जगह ले जाने वाले थे। लेकिन तभी हम देखते हैं कि फ्रांसिस यहाँ पर आ चुका था। उसे जेटा से अलग तरह की अटैचमेंट हो चुकी थी और जब वो प्लेन से उसे लेकर जाने वाले थे कि तभी फ्रांसिस वहां पर पहुंचकर इन लोगों से फाइट करने लगता है।
वो लोग बहुत सारे थे और उनके पास हथियार भी थे। इसके बावजूद फ्रांसिस उनसे लड़ रहा था, जबकि फ्रांसिस को एक गोली भी लग चुकी थी। दूसरी तरफ हम पास्ट के सीन में देखते हैं कि उधिरा ने पूर्वा को नाव से नीचे लटका दिया था और अब उसे किसी भी पल शार्क पूर्वा को खाने वाली थी। लेकिन तभी वहां पर पहुंच जाता है Kanguva और वो रस्सी से यहाँ पर उसे खींचने लगता है। वो उसे बचा रहा था। बदले में यहाँ पर Kanguva बहुत सारी मार भी खा रहा था। पूर्वा ये सारी चीजें देख रहा था कि उसकी वजह से Kanguva मार खा रहा है और अगर इसी तरह से रहा तो वो तो मारा भी जाएगा। इसलिए यहाँ पर पूर्वा ने अपना बलिदान दे दिया था। उसने चिल्लाते हुए कहा कि अगर मैं मारा गया तो कम से कम एक वंश तो बचा रहेगा। उसने रस्सियों को काट दी और खुद को शार्क के हवाले कर दिया, जिससे ये देखकर Kanguva को गुस्सा आ गया और वो यहाँ पर उधीरा के लोगों से लड़ने लगता है और आखिर में उधीरा को जान से मार देता है। दूसरी तरफ प्रेजेंट में फ्रांसिस ने भी इन सभी लोगों का सामना करके सभी को मार दिया था और जेटा को बचा लिया था। तो वही पास्ट में जब पूर्वा मारा गया तो Kanguva ने प्रतिज्ञा ली कि हर एक जन्म में वो पूर्वा की रक्षा करेगा, क्योंकि वो इस जन्म में पूर्वा को नहीं बचा पाया था और इसी चीज का उसे बहुत ही ज्यादा दुख था। फिल्म के आखिर में हमें मालूम चलता है कि उधीरा की एक और औलाद है जिसका नाम रक्तांगसन है और वो उधीरा की रखेल से पैदा हुआ था, जिस वजह से उसे बेटे का दर्जा कभी भी नहीं दिया गया था। लेकिन अब वो गद्दी पर तभी बैठेगा जब वो अपने बाप का बदला ले लेगा। और हमें मालूम चलता है कि दरअसल में रक्तांगसन सूर्या का भाई कार्थी है। तो वहीं प्रेजेंट के सीन में हमें बताया जाता है कि कार्थी की तरह ही एक रशियन माफिया में जो डॉन है उसी ने रशियन माफिया को जेटा के पीछे लगाया है और वो दरअसल में रक्तांसन ही है, क्योंकि उसे अपने पुनर्जन्म के बारे में सब कुछ याद आ गया है। लेकिन यहाँ पर अभी तक फ्रांसिस को Kanguva के बारे में याद नहीं आया है, बस उसे जेटा से बहुत सारी अटैचमेंट है और वो उसे बस किसी भी तरह से प्रोटेक्ट करना चाहता है। तो दोस्तों, फिल्म के डायरेक्टर शिवा ने Kanguva के जरिए तमिल सिनेमा की ओर से तेलुगु सिनेमा की सुपरहिट फिल्म बाहुबली को चुनौती देने की पूरी कोशिश की है। इसके लिए उन्होंने करीब साढ़े तीन सौ करोड़ की भारी भरकम बजट में बनी Kanguva में तमिल सिनेमा के सुपर सितारे सूर्या को लीड रोल में लिया। कई भाषाओं में डब होकर रिलीज हुई इस फिल्म को देश भर में पॉपुलर करने के लिए बॉलीवुड से बॉबी देओल को विलन और दिशा पाटनी को लीड एक्ट्रेस के तौर पर साइन किया। लेकिन अफसोस की फिल्म की स्टोरी और स्क्रीन प्ले लिखने की जिम्मेदारी खुद ही निभाने वाले शिवा इस मामले में पिछड़ गए। यदि वह फिल्म के दूसरे पक्षों के साथ कहानी व स्क्रीन प्ले पर थोड़ी ज्यादा मेहनत करते तो Kanguva को शानदार फिल्म बना सकते थे। फिल्म की शुरुआत प्राचीन और मौजूदा समय में ठीक-ठाक अंदाज में होती है, लेकिन इंटरवल से पहले ही कहानी पटरी से उतरने लगती है। इंटरवल के बाद तो फिल्म की कहानी और ज्यादा उलझ जाती है। हालांकि उन्होंने क्लाइमैक्स में एक सरप्राइज डालकर फिल्म को संभालने की कोशिश की है, लेकिन वह उससे कामयाब नहीं हो पाएंगे। और फिल्म का स्क्रीन प्ले काफी कमजोर बन पड़ा है, जिसके कारण करीब ढाई घंटे लंबी यह फिल्म टुकड़ों में अपना मनोरंजन करती है। कुछ बचकाने सवालों के जवाब दर्शक सिनेमा घर से निकलकर भी ढूंढते रहते हैं। कहीं-कहीं जबरदस्ती खींची गई फिल्म की लंबाई को अगर एडिटिंग टेबल पर आधा घंटा कम किया जाता तो शायद यह और ज़्यादा प्रभावशाली होती। दूसरी ओर थ्री डी में होने के बावजूद फिल्म का वीएफएक्स आपको बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं करता। सिनेमेटोग्राफी के मामले में फिल्म को जरूर ठीक-ठाक नंबर दिए जा सकते हैं, लेकिन हिंदी डब वर्जन का संगीत इसका कमजोर पक्ष है। पर एक्टिंग के मामले में सूर्या ने दोनों रोल में अच्छा काम किया है। उन्होंने एक प्राचीन योद्धा और मौजूदा समय के एक युवा के रोल में बखूबी निभाया है, लेकिन बॉबी देओल अपने रोल में उतने जमे नहीं। कहना गलत नहीं होगा कि डायरेक्टर सिवा बॉबी जैसे खूंखार विलन होने के बावजूद भी दर्शकों को दहला नहीं पाए, जबकि दिशा पाटनी फिल्म में बस चुनिंदा दृश्यों में ही नजर आती है और फिल्म के आखिर में इसके सीक्वल की भी घोषणा की है। और अगर आप सूर्या और बॉबी देओल के बड़े वाले फैन हैं तो ही इस फिल्म की टिकट कटाएं, लेकिन अगर आप कुछ नया देखना चाह रहे हैं और सोच रहे हैं कि इसमें कुछ बहुत ही नया होगा तो आप अपना समय और पैसा दोनों बर्बाद कर रहे हैं। तो दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट और फ्रेश कंटेंट मिलते रहे। मिलते हैं एक और कमाल की वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।